हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे various type of vascular bundles. Vascular bundles के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। VASCULAR BUNDLES को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, RADIL, CONJOINT और CONJOINT में फिर दो टाइप, OPEN and CLOSED। यानी बेसिकली दो फॉर्मेशन है, RADIL और CONJOINT। और वैसे डिवाइड करें तो RADIL, CONJOINT, OPEN और CONJOINT, CLOSED, तो तीन टाइप्स हो गए। ये तीन स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वैस्कुलर टिश्यूज़ के, उनको कैसे याद कर सकते हैं। सबसे पहले root and radial both start from R. Root and radial दोनों किससे स्टार्ट होते हैं? आर से स्टार्ट होते हैं। तो रूट कंटेन RADIL, इसका मतलब रूट और RADIL दोनों आर से स्टार्ट होते हैं। रूट कंटेन RADIL यानी रूट में कैसा होता है, रूट के अंदर RADIL टिश्यू होता है। And rest of stem and leaf containing, और जो बचे हुए हैं रेस्ट ऑफ, रेस्ट ऑफ कौन सा हो गया, CONJOINT, CONJOINT, rest of stem and leaf contain CONJOINT। जो बचा हुआ है वो कौन रखता है, रेस्ट ऑफ, रेस्ट ऑफ बचा हुआ, इट मीन्स RADIL के बाद में कौन सा बचाता है, खाली CONJOINT, तो rest of contains CONJOINT, CONJOINT। फिर नेक्स्ट है in CONJOINT, phloem above xylem below. CONJOINT के अंदर क्या होता है, it mean phloem above below xylem. Phloem ऊपर की तरफ होता है, ये एरो से शो हो रहा है, और XYLEM नीचे की तरफ शो होता है। Phloem first then xylem last, phloem first then xylem last, या phloem upper xylem lower. It's in alphabetic order also, ऐसे भी हम लोग लर्न कर सकते हैं अल्फाबेटिक मैनर में भी। इट मीन्स phloem फर्स्ट आता है, phloem की मीन्स पी अल्फ़ाबेट पहले आता है और एक्स अल्फ़ाबेट बाद में आता है। तो अल्फ़ाबेट पी से phloem बना वो पहले आएगा और अल्फ़ाबेट एक्स से XYLEM बनता है जो बाद में आता है। इसके दो टाइप्स होते हैं, open and closed. Open and closed. Open में क्या होता है, cambium present in between phloem and xylem. Open में क्या होगा, जो खुला हुआ है, तो खुल रहा है किसकी वजह से, cambium की वजह से खुलता है। Cambium present in between phloem and xylem. और क्लोज्ड में क्या है, no cambium between phloem and xylem, यानी phloem और XYLEM के बीच में कोई cambium नहीं, तो क्लोज्ड बंद हो गया है, उसके बीच में कुछ भी नहीं प्रेजेंट है, यानी cambium एब्सेंस होगी। और OPEN है यानी जिसके अंदर क्या होगी, cambium होगी, वो खुला हुआ होता है। इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं लाइन से, क्योंकि phloem और XYLEM के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है।
क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है। क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है। क्लोज नहीं है मतलब cambium absence है और तो क्लोज नहीं है, क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है। और है का मतलब क्या होगी, है तो मतलब cambium है तो open होगी, और क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है, और क्लोज नहीं है तो मतलब क्या हो गया, open टाइप हो गया। और क्लोज <clears throat> का मतलब क्या होता है, आसपास, आसपास, आस का आस का मतलब क्या होता है, नज़दीक, जो नज़दीक जुड़े होते हैं उनको क्लोज्ड बोलते हैं, ठीक है। और open जिसके बीच में कुछ है, तो ऐसे याद कर सकते हैं क्लोज, <clears throat> क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है, क्योंकि phloem और xylem के बीच में cambium है इसलिए वो क्लोज नहीं है। cambium होगा तो क्लोज नहीं होगा, मतलब open होगा, और क्लोज का मतलब आसपास जिसके बीच में cambium नहीं होगा। ये तीन स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन है, ये इनके डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। फर्स्ट है radial, then open, then closed. मतलब radial कहाँ पर प्रेजेंट होता है, आर फॉर radial और आर फॉर रूट। ये कहाँ पर प्रेजेंट होगा, रूट में। And open and close conjoint किस में होंगे, स्टेम और लीफ दोनों में प्रेजेंट हो। तो radial के अंदर क्या होता है कि it means xylem और phloem present होते हैं, xylem and phloem present होते हैं। तो xylem and phloem कैसे लिख सकते हैं हम लोग, xyl phloem then xylem, phloem xylem, phloem xylem, phloem xylem. Alternate formation में इस आर्क में जब इसको कट करके देखते हैं, और ये conjoint है क्लोज और ये, ये open, ये क्लोज्ड। तो open को कैसे बताया था कि जिसके अंदर cambium है वो क्या हो जाएगा open, और जिसके अंदर cambium नहीं है वो क्या हो जाता है, क्लोज्ड होता है। क्लोज्ड का मतलब आसपास नज़दीक है।